नेक्स्ट हम लोग देखेंगे clinical indication of pulsatilla. Clinical indication of pulsatilla in female problem, menses and या जो ल्यूकोरिया की ट्रबल होती है, किस टाइप के पीरियड्स में, पीरियड्स की प्रॉब्लम में, किस प्रकार के ल्यूकोरिया की प्रॉब्लम में आप पल्सेटिला को यूज़ कर सकते हैं। तो Clinical Indication Of Pulsatilla आपको बताते हैं, ठीक है। इसमें सबसे पहला इंपॉर्टेंट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सिम्टम होता है आपको याद रखना है, पल्सेटिला आप उस आप बच्ची को दे सकते हो जो प्यूबर्टी एज में है। मतलब प्यूबर्टी एज में, प्यूबर्टी एज में जो प्यूबर्टी एज होती है 10 साल, 11 साल, 12 साल, 13 साल, ये प्यूबर्टी टाइम कहलाता है। इस टाइम में हार्मोनल बदलाव आते हैं बच्ची में, और जब हार्मोनल बदलाव इसमें आते हैं तो इसमें पीरियड्स आता है पहला, मतलब जो प्यूबर्टी ड्यूरेशन होता है वो ख़त्म, स्टार्ट होता है 10 साल से, लेकिन ख़त्म कब होता है? जिस दिन उसको ब्लीडिंग आ गई। जैसी उसकी ब्लीडिंग आ जाती है, वो साढ़े बारह साल में आ जाए या 13 साल में आ जाए, जैसी ब्लीडिंग आती है उसका प्यूबर्टी एज ख़त्म हो जाती है, प्यूबर्टी ड्यूरेशन ख़त्म हो जाता है, वही कंप्लीट वाला इंडिकेशन देता है। लेकिन यदि 13 साल की उम्र में, साढ़े बारह साल की उम्र में जो नॉर्मल एज होती है, तब प्यूबर्टी नहीं आती है, मतलब सॉरी मिनार्की नहीं आती है, ब्लीडिंग नहीं आती है किसी बच्ची को नॉर्मल एज में, नॉर्मल एज है जो 12 साल 13 साल के बीच में, 13 साल तक उसको आ ही जानी चाहिए नॉर्मल फिजियोलॉजिकली। यदि इस एज में उसको पीरियड्स नहीं आते हैं और वो लेट हो जाते हैं, 15 साल हो गए, 16 साल हो गए, सही टाइम में पीरियड्स नहीं आते हैं, वैसी बच्ची यदि आपके पास आती है, वैसी बच्ची के लिए पल्सेटिला बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। वैसी बच्ची को आपको पल्सेटिला देना है। जिस बच्ची के पीरियड्स प्यूबर्टी टाइम में नहीं आए, मतलब 12-13 साल की एज में नहीं आए, उसके बाद लेट हो चुके हैं, 14 साल में आपके पास आई, 15 साल में आपके पास आई, 16 साल में आई, 18 साल में आई, आपको दवा स्टार्ट करनी है पल्सेटिला, आप वहाँ सोच सकते हैं। अगली बात करते हैं, वही बात हुई कि पहली जो पीरियड है लेट हो गई, पेशेंट आपके पास आएगी और बोलेगी सर मेरे को जो पीरियड्स था, जो पहला पीरियड था 15 साल की एज में, इसका मतलब है नॉर्मली 13 साल थी, डिले हो गए इसके पीरियड्स, तो मेडिसिन है आपकी पल्सेटिला। या एक ऐसी पेशेंट आती है आपके पास, उसके पास क्या है, उसको इरेगुलर पीरियड्स की प्रॉब्लम है, इरेगुलर पीरियड्स की प्रॉब्लम है, और आप हिस्ट्री लेते हैं तो वो बताएगी कि सर मेरी जो पहली ब्लीडिंग थी बहुत लेट आई थी, 13 साल में नहीं आई, 15 साल में आई थी, तब भी आप सोच सकते हैं पल्सेटिला। इसके अलावा उसको पीरियड्स की रेगुलरिटी चल रही है और साथ में उसको हिस्ट्री मिलती है कि भाई जब से प्यूबर्टी आई है, जब से प्यूबर्टी आई है इर्रेगुलर पीरियड्स हैं, जब से प्यूबर्टी आई है, पहला पीरियड आया है तब से प्रॉब्लम है, या प्यूबर्टी की एज से ही मुझे पीरियड्स इर्रेगुलर हैं, या पहले पीरियड से ही मुझे पीरियड्स में प्रॉब्लम आ रही है, पल्सेटिला। अगली एक पेशेंट बोलती है, सर जैसे ही मेरी प्यूबर्टी एज आई थी, जैसे ही मैं 10 साल की, 12 साल की, 13 साल, पेशेंट प्यूबर्टी वर्ड नहीं बोलेगी, बोलेगी सर मुझे 10 साल की उम्र से, 12 साल की उम्र से ये समस्या, मतलब जब से उसको प्यूबर्टी एज थी तब से कोई समस्या उसको आ रही है। जैसे सर मैं 10-12 साल की हुई तब से मुझे समस्या आ ही रही है, कोई ना कोई प्रॉब्लम बनी रहती है, मेडिसिन है पल्सेटिला। तो प्यूबर्टी एज से यदि कोई समस्या चालू होती है किसी फीमेल को तो उसके लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है पल्सेटिला। मतलब 10 साल, 12 साल, 13 साल की उम्र से कोई समस्या चालू होती है तो मेडिसिन है पल्सेटिला, क्योंकि हार्मोनल इरेगुलरिटी, हार्मोनल बैलेंस नहीं है तो पल्सेटिला आपको देना है, जो रेगुलेट करता है, करेक्ट करता है हार्मोनल लेवल को। आगे बात करेंगे, पेशेंट बोलती है कि जैसे ही मैं ठंडे के संपर्क में जाती हूँ, पानी के संपर्क में रहती हूँ, लगातार पानी में काम करती हूँ, तो उसकी पीरियड्स में ट्रबल आने लगते हैं। जिस महीने मैंने ज़्यादा पानी का काम कर लिया या ठंडे के संपर्क में रहती हूँ और उस कारण से मेरे पीरियड्स इरेगुलर हो जाते हैं, मेडिसिन है पल्सेटिला। बहुत अधिक कोल्ड के संपर्क में रहने से पीरियड्स इरेगुलर हो जाते हैं तो पल्सेटिला आपको सोचना है, बहुत ही इफेक्टिव दवा है। मतलब फीमेल के जो पैर हैं लगातार पानी के संपर्क में हैं, गीले चीज़ के संपर्क में हैं और पीरियड इरेगुलरिटी आ रही है, पल्सेटिला आपको सोचना चाहिए। आगे बात करते हैं कि जब भी इसमें पीरियड्स आते हैं, पीरियड्स हमेशा आपको याद रखना है, प्यूबर्टी की बात करें तो हमने लेट पीरियड की बात करें तो पल्सेटिला है। यदि हम नॉर्मली भी बात करते हैं, पीरियड आ चुके हैं और आखिर महिला आती है और उसको पीरियड्स हमेशा डिले हैं, मतलब 28 दिन में, 35 दिन में, जो नॉर्मल साइकिल होती है 28 से 35 दिन की होती है, यदि इसमें पीरियड नहीं आ रहे हैं 40 दिन में, 50 दिन में, 60 दिन, 2 महीने में, 3 महीने में उसको पीरियड्स आते हैं, तो आप सोच सकते हैं पल्सेटिला। ठीक है, हमेशा पीरियड्स लेट होते हैं, देर में आते हैं, पल्सेटिला। जब भी उसको आते हैं और यदि उसमें आपको ब्लीडिंग होती है, बहुत कम, बहुत कम ब्लीडिंग होती है, ना के बराबर ब्लीडिंग होता है, ना के बराबर ब्लीडिंग लॉ, ब्लड लॉस होता है, पल्सेटिला। ठीक है, जिसे हम बोलते हैं स्कैंटी ब्लीडिंग बोलते हैं, स्कैंटी ब्लीडिंग बोलते हैं। तो जब भी ब्लीडिंग होती है बहुत कम ब्लीडिंग होती है, मान ले पेशेंट है और उसको बहुत कम ब्लीडिंग होती है, बिल्कुल डॉट्स या एक ड्रॉप्स में ही ब्लीडिंग हो रही है, कुछ बहुत ही कम ब्लीडिंग हो रही है, ना के बराबर ब्लीडिंग हो रही है, स्कैंटी ब्लीडिंग हो रही है, पल्सेटिला। अगली बात करते हैं, ड्यूरेशन भी कम है, जो तीन महीने, तीन दिन, चार दिन का जो ब्लीडिंग का टाइम होता है वो ना के कुछ घंटों का ही होता है, तब भी आप दे सकते हैं। क्या है पल्सेटिला। ड्यूरेशन कम है तब आप दे सकते हैं, ब्लीडिंग बहुत कम होती है तब आप दे सकते हैं पल्सेटिला। आगे बात करते हैं, जो ब्लड इसमें आता है वो क्लॉटेड ब्लड होता है, काला काला ब्लैक क्लॉटेड ब्लड होता है, थिक डार्क क्लॉटेड ब्लड होता है, ब्लैक कलर का होता है, तब आप दे सकते हैं। यदि डार्क ब्लैक क्लॉटेड ब्लड आपको मिल रहा है, ठीक है, थिक डार्क क्लॉटेड ब्लड आपको मिल रहा है तो आप दे सकते हैं पल्सेटिला। आगे बात करते हैं, कई बार फीमेल आती है, बोलती सर ब्लीडिंग चालू हुई, ब्लीडिंग चालू हुई, फिर रुक गई, फिर दो दिन के बाद फिर चालू हो गई, फिर रुक गई, तो ऐसा कुछ उसको मिल रहा है, मतलब ब्लीडिंग आती है, कुछ स्पॉट्स आते हैं, फिर रुक जाती है, फिर चलता फ्लो आता है, फिर रुक जाता है, ऐसी कुछ इरेगुलरिटी मिलती है उसको, हर साइकिल में मिलती है, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मेडिसिन है पल्सेटिला। यही सिम्टम के बेस आप दे सकते हैं। फ्लो आता है, रुकता है, फिर फ्लो आता है, ऐसा लगता है पीरियड बंद हो गए, या फिर फ्लो आ जाता है, मेडिसिन है पल्सेटिला, आप दे सकते हैं, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। आगे बात करते हैं, ये ल्यूकोरिया के लिए भी बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। ऐसी बच्ची प्यूबर्टी टाइम में, मतलब वही दस ग्यारह बारह तेरह साल की उम्र में, यदि उसको वाइट डिस्चार्ज हो रहा है, सफ़ेद पानी आ रहा है, तो आप मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। यंग लड़कियों में प्यूबर्टी टाइम में या यंग लड़कियों में यदि सफ़ेद पानी आता है तो उसके लिए दवा है पल्सेटिला। प्यूबर्टी एज में ही आपको याद रखना है, मेडिसिन है पल्सेटिला। प्यूबर्टी एज की समस्या, बच्चियों में प्यूबर्टी के टाइम में कोई भी समस्या हो तो आप यूज़ कर सकते हैं पल्सेटिला। प्यूबर्टी एज के लिए बनाई गई है पल्सेटिला, ठीक है। आगे बात करेगी, जो इसमें डिस्चार्ज हो रहा है, ल्यूकोरिया हो रहा है, वेजाइनल डिस्चार्ज हो रहा है, वो पेनलेस, पता नहीं चल रहा कब आ जा रहा है, मिल्की वाइट, मिल्की वाइट सफ़ेद दूध जैसा होता है, मिल्की वाइट होता है। इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक होती है, जो डिस्चार्ज होता है वो एक्रिड नेचर का होता है। ऐसा लिक्विड जो स्किन के, सेल के, टिश्यू के संपर्क में आए और जलन पैदा करने लगे, उसे हम बोलते हैं एक्रिड। और ये लिक्विड स्किन टिश्यू के संपर्क में आए और जलन पैदा ना करे, वो नॉन एक्रिड कहलाता है। तो इसमें जो डिस्चार्ज हो रहा है, वेजिनल डिस्चार्ज हो रहा है, वो एक्रिड होता है, जलन पैदा करता है, आजू बाजू के टिश्यू को डैमेज कर देता है, रफ कर देता है, जिस कारण से फीमेल जेनिटल ऑर्गन में रफनेस, बर्निंग, ईचिंग आपको मिलती है। वेरी इंपॉर्टेंटली आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा बात करेंगे जो ल्यूकोरिया, उसमें आपको साथ में क्या मिलता है, बर्निंग पेन मिलता है, ठीक है। डॉक्टर नैश भी कई बार बताए हैं उन्होंने, डॉक्टर नैश का कहना है कि नॉन एक्रिड होता है, लेकिन आपको याद रखना है यदि thick white milky white variety का क्या होता है, आपको वाइट डिस्चार्ज होता है तो उसके लिए मेडिसिन है पल्सेटिला। तो इस प्रकार की जो फीमेल प्रॉब्लम्स हैं उसमें आप यूज़ कर सकते हैं पल्सेटिला, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। मार्केट में छः पावर में, थर्टी पावर में, टू हंड्रेड पावर में, मदर टिंचर के फॉर्म में भी अवेलेबल है, एल एम पोटेंसी के फॉर्म में भी ये अवेलेबल है। जिस पोटेंसी में आप यूज़ करना चाहते हैं आप यूज़ कर सकते हैं और इस प्रकार की ट्रबल को ख़त्म कर सकते हैं फीमेल में। तो फीमेल के लिए पल्सेटिला बहुत ही इफेक्टिव है, क्लिनिकल प्रैक्टिस में इसको आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत बार आपको मिलेंगी आज के ज़माने की जो यंग लड़कियां हैं उनको पीरियड्स ट्रबल होते ही हैं सिंस प्यूबर्टी, तो पल्सेटिला से अच्छी कोई दवा नहीं। सिर्फ आपको प्रॉपर सिलेक्शन ऑफ पोटेंसी करनी है, प्रॉपर डोज में रिपीटेशन करना है, रिजल्ट सौ परसेंट आपको मिलेगा। ठीक, इसके अलावा और आप क्लिनिकल कॉन्सेप्ट्स को जानना चाहते हैं, क्लिनिकल कॉन्सेप्ट्स को समझना चाहते हैं तो आप मेरे एप्लीकेशन में जा सकते हैं। एप्लीकेशन में जाकर आप यदि B H M S first year के स्टूडेंट हैं तो उनके लिए ऑर्गन ऑफ मेडिसिन का कंप्लीट कोर्स है, materia medica का कंप्लीट कोर्स है एंड PHYSIOLOGY है। सेकेंड ईयर में PATHOLOGY आप देख सकते हैं, थर्ड ईयर में गायनेकोलॉजी दे सकते हैं एंड जो क्लिनिकल प्रैक्टिस करता है वो ट्वेल्व टिश्यू रेमेडी का कोर्स मेरा ज्वाइन कर सकता है और अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस को इंप्रूव कर सकता है। तो उसकी लिए आपको मेरे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ जाके आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं।